जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है सुफियान और स्वागत है आप सभी का TECH HEADLINES के एक नए एपिसोड में, जहां दोस्तों मैं आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग Tech News बताता हूं। आज सैटरडे है लेकिन फिर भी बहुत अच्छे अच्छे Tech News आए हैं, जल्दी से सब कुछ बताता हूं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जल्दी से हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर, अगर आप दोस्तों टेक्नो पोवा 2 के बारे में जानना चाहते हो, ये दोस्तों कल लॉन्च हो गया था, कल ही डेडिकेटेड वीडियो बना के आपको सब कुछ बता दिया था मैं। आई बटन पे वीडियो दे दे रहा हूँ, क्लिक करके देख लो, सब कुछ मालूम चल जाएगा। आई बटन के सारे वीडियोस को चेकआउट करिए, बहुत अच्छे वीडियोस बनाता हूँ, आपको जरूर से पसंद आएंगे। चलिए दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले अपडेट के बारे में। सबसे पहला अपडेट आ रहा है सैमसंग की तरफ से। सैमसंग Watch 4 Series का कोई एक स्मार्ट वॉच फिमको सर्टिफिकेशन को क्लियर कर चुका है, जहां पर आपको 247 mAh का बैटरी मिलेगा, 5 वाट के फास्ट चार्जर को सपोर्ट करेगा। अब देखो यार, सैमसंग का जो नया वॉच सीरीज है, जो Samsung Galaxy Watch 4 Series के दोस्तों जो स्मार्ट वॉचेस होंगे वो बहुत ही जल्द दोस्तों डेब्यू करेंगे एंड बहुत ही अमेजिंग स्पेक्स प्रोवाइड करेंगे। चलिए दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में। अगला अपडेट भी आ रहा है सैमसंग की तरफ से। Samsung Galaxy M21 Prime आने वाला है। ये दोस्तों Google Play support device list पे भी पकड़ा गया है और दोस्तों ये इंडिया के BIS certification को भी क्लियर कर चुका है। तो दोस्तों यार बहुत ही जल्द हम लोगों को मतलब कि इसी महीने में ही Samsung Galaxy M21 Prime भी दिखाई देगा। अब देखते हैं यहाँ पर हम लोगों को क्या नया देखने को मिलता है, इसका प्राइस क्या होता है। जैसे ही दोस्तों कुछ कुछ मालूम चलेगा मैं आपको अपडेट करता रहूंगा। चलिए दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में। अगला अपडेट काफी इंटरेस्टिंग है। अगला अपडेट आ रहा है Redmi Note 10 Pro 5G की तरफ से। ये वही स्मार्टफोन है जो इंडिया में POCO X3 GT के नाम से लॉन्च होगा और आप यकीन नहीं करोगे, जो Redmi Note 10 Pro 5G का बैटरी है ना, वो इंडिया के BIS certification को क्लियर कर चुका है। तो यानी कि बहुत ही जल्द POCO X3 GT ये भी दोस्तों बहुत ही जल्द इंडिया के BIS certification को क्लियर कर देगा। चलिए दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में। अगला अपडेट शायद आपको थोड़ा सा निराश कर सकता है। देखो यार, IQOO Z3 India में लॉन्च होने वाला है, लेकिन यहाँ पर आपको केवल दो ही 5G band देखने को मिलेंगे, N77 और N78। ये बात मेरे को अच्छा नहीं लगा, एटलीस्ट यार 4 तो देना चाहिए था। यार देखो, जितने कम 5G band होंगे उतने कम चांसेस रहेंगे कि आपका स्मार्टफोन आने वाले टाइम में 5G network को पकड़ेगा, क्योंकि अभी तक क्लियर नहीं हुआ कि कौन से 5G bands India में सपोर्ट करेंगे। ठीक है, तो जितने ज़्यादा बैंड्स होंगे उतना ज़्यादा आपका चांस होगा कि आपका स्मार्टफोन आने वाले टाइम में वाकई में रियल 5G smartphone होगा। तो थोड़ा सा देख समझ के लो, क्योंकि Realme के एक लौते स्मार्टफोन्स होते हैं जो 5G smartphones होते हैं, जहाँ पर आपको 5 से लेके 7-8 Bands देखने को मिल जाते हैं। तो Realme वाले जो 5G smartphone लेके बैठे हैं उनके लिए तो कोई दिक्कत नहीं है, उनको 4-5 5G Bands तो देखने को मिल ही जाते हैं। सबसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं Realme के 5G smartphones में। चलिए दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में। अगला अपडेट आ रहा है OnePlus Nord CE 5G की तरफ से। कुछ अच्छे अपडेट्स हैं तो कुछ बुरे अपडेट्स हैं। पहले अच्छे अपडेट सुना देता हूं। यहाँ पर आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलेगा, 64 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलेगा, ये ऑफिशियली कंफर्म हो गया, पोस्टर में लिखा हुआ है। बुरा अपडेट सुनाता हूँ, कुछ कुछ रूमर्स आए हैं जो कहते हैं कि OnePlus Nord CE 5G में आपको केवल एक ही 5G band मिलेगा।
एंड मेरे को कहीं ना कहीं ये बात सही भी लग रहा है क्योंकि OnePlus 9 series जो फ्लैगशिप सीरीज है OnePlus के, वहाँ पर आपको केवल 2 ही 5G band मिलते हैं, तो यहाँ पर तो एक मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। I hope so कि ऐसा ना हो, एटलीस्ट यहाँ पर 3-4 बैंड तो दे ही दे, इतना तो कर ही सकता है OnePlus, नहीं तो कम से कम 2 दे देना यार, एक मत देना। आपको ये अपडेट कैसा लगा जल्दी से कमेंट करके बताओ। चलिए दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में। अगला अपडेट आ रहा है Realme Buds Wireless 2 की तरफ से। ये इंडिया के BIS certification को क्लियर कर चुका है। बहुत ही जल्द दोस्तों आपको ये इंडिया में लॉन्च होता हुआ दिखाई देगा, इसी महीने में लॉन्च हो जाएगा। चलिए दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में। अगला अपडेट आ रहा है वीवो के तरफ से। वीवो का दोस्तों एक नया 5G smartphone है जो टेना सर्टिफिकेशन पे पकड़ा गया है। मैं आपको कुछ कुछ इमेजेस दिखा दे रहा हूँ, देख लीजिए। वैसे देखने में बहुत अच्छा लग रहा है, कलर्स काफी अच्छे हैं, कैमरा हाउसिंग भी बहुत अच्छा है। चलिए बात करते हैं स्पेक्स के बारे में। तो 6.58 इंच का फुल HD plus TFT display देखने को मिलेगा। मुझे समझ नहीं आ रहा है, Oppo Vivo के बहुत सारे स्मार्टफोन्स हैं जो टेना सर्टिफिकेशन पे सर्टिफाइड हो चुके हैं लेकिन TFT panel दे रहे हैं। अब ये क्यों TFT panels पे आ गए पता नहीं, LCD पे रहते तो कितना अच्छा रहता। लेकिन डायमेंसिटी 900 है जो अभी लेटेस्ट प्रोसेसर है मीडियाटेक का, और 64 + 2 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा सेटअप, 8 का सेल्फी, 4910 mAh का बैटरी, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट scanner है। बाकी सारे स्पेक्स बहुत अच्छे हैं, लेकिन जो TFT की जगह LCD देते तो बहुत अच्छा रहता। LCD panel का यूज़ करो यार, TFT पे मत आओ, सैमसंग TFT पे आता है। आपको दोस्तों स्पेक्स कैसे लग रहे हैं जल्दी से कमेंट करके बताओ, और इस स्मार्टफोन के बारे में कुछ भी मालूम चलेगा मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। चलिए दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में। अगला अपडेट काफी इंटरेस्टिंग है। 3 Tech News पहले आपको मैं बताया था ना कि Vivo Y73 India में लॉन्च होने वाला है, जो Vivo V21e का रीनेम्ड वर्जन होगा। अब निपुण मौर्य ऑफिशियली इसको इंडिया में टीज करना चालू कर दिए हैं। जो Vivo India के डायरेक्टर हैं वो दोस्तों टीज करना चालू कर दिए हैं कि Vivo Y73 बहुत ही जल्द इंडिया में लॉन्च होगा। हम लोगों को तो सब कुछ मालूम है, वीडियो बना दिया हूँ मैं, आई बटन पे दे दे रहा हूँ, क्लिक करके देख लो, सब कुछ मालूम चल जाएगा। चलिए दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में। अगला अपडेट काफी इंटरेस्टिंग है। आर्सेनल दोस्तों कहते हैं, जो दोस्तों वीवो पे बहुत बड़े टिपस्टर हैं, जो इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं ज्यादातर सही होता है, वो कहते हैं कि दोस्तों Realme X9 में आपको Snapdragon 778G देखने को मिलेगा और Realme X9 Pro में आपको Snapdragon 870 देखने को मिलेगा। यार देखो अगर ऐसा हो गया तो बहुत ही मजा आ जाएगा। लेकिन दोस्तों कुछ कुछ लीक्स ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि Realme X9 series के स्मार्टफोन्स जुलाई के एंड या फिर दोस्तों अगस्त के फर्स्ट वीक में चाइना में डेब्यू करेंगे एंड प्रॉबली अक्टूबर तक वो इंडिया में भी डेब्यू कर सकते हैं। वैसे जो स्मार्टफोन्स Realme के चाइना में लॉन्च होते हैं इंडिया आने में उनको बहुत टाइम लग जाता है, प्रॉपरली 2-2.5 महीना तो लग ही जाता है, ठीक है। तो कुछ और अगर इन्फॉर्मेशन मालूम चलेगा मैं आपको बताता रहूंगा। चलिए दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में। अगला अपडेट आ रहा है OnePlus 9 series की तरफ से। तो दोस्तों देखो यार, अगर आपके पास OnePlus 9 series का कोई भी स्मार्टफोन है तो आप Android 12 first developer preview को इंस्टॉल मत करिएगा, नहीं तो स्मार्टफोन ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। अभी जितने भी लोग, ज़्यादातर लोगों के साथ ऐसा हो रहा है कि जिनके पास OnePlus 9 series का स्मार्टफोन है वो Android 12 का फर्स्ट डेवलपर प्रीव्यू इंस्टॉल कर रहे हैं तो स्मार्टफोन काम करना ही बंद कर दे रहा है। पहली बात तो ऐसा काम क्यों करते हो यार, क्या ज़रूरत है Android 12 को टेस्ट करने का?
जब वो स्टेबल वर्जन में आएगा तब इंस्टॉल कर लेना। कितना अच्छा खासा फ़ोन चलता रहता है, क्यों उसको बर्बाद कर देते हो यार। अगर देखने का शौक है तो यूट्यूब पे देख लो, बड़े बड़े यूट्यूबर रिव्यू कर देते हैं तो पता चल जाएगा सब कुछ। ऐसा करके दोस्तों आपको कुछ मिलेगा तो नहीं, लेकिन नुकसान बहुत ज़्यादा होगा। पहली बात तो अपने डेटा को खोने का बहुत ज़्यादा यहाँ पर रिस्क रहेगा। स्मार्टफोन जितना स्मूथली वर्क करता है उसमें बग्स आ जाएंगे, अटक अटक के चलेगा, स्विच ऑफ हो जाएगा, कोई ऐप ठीक से वर्क नहीं करेगा, मतलब कि स्मार्टफोन पूरी तरीके से बर्बाद हो जाएगा। तो स्टेबल पे चल रहा है तो स्टेबल वर्जन पे ही चलने दो। एंड्रॉइड 12 को टेस्ट करना चाहते हो तो एक बार यूट्यूब पे घूम लो, आपको रिव्यू मिल जाएगा, लेकिन इंस्टॉल मत किया करो, ठीक है। चलिए दोस्तों बात करते हैं फाइनल अपडेट के बारे में। फाइनल अपडेट आ रहा है मोटो जी स्टाइलस 5G की तरफ से। इसका दोस्तों क्लियर रेंडर आ चुका है, देख लीजिए, आपको कुछ इस टाइप का दिखाई देगा। अब स्टाइलस है तो स्टाइलस का सपोर्ट तो दिया ही जाएगा, ऑब्वियसली बात है। स्नैपड्रैगन 480 के साथ आएगा। बहुत ही जल्द दोस्तों ये डेब्यू करेगा, इसी महीने तक या फिर अगले महीने के फर्स्ट वीक में। ज़्यादातर चांस है कि इसी महीने तक डेब्यू कर जाएगा, इंडिया में नहीं, ग्लोबल लॉन्च होगा। अब देखते हैं कुछ और अगर मालूम चलेगा तो आपको बताऊंगा मैं। तो दोस्तों बस यही था final update. I hope so कि आपको आज का Tech News पसंद आया होगा। अगर आपको दोस्तों आज का Tech News पसंद आ गया तो इस वीडियो को तुरंत से लाइक कर दो। एम करते हैं 50 लाइक का, जल्दी से कर दो यार। और चैनल पे नए आ गए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो और साइड के बेल आइकन को भी दबा दो। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स लोग के साथ भी शेयर करो और मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि आपको कौन सा Tech News अच्छा लगा। और मैं ऐसे ही आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग टेक रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ, रात को Tech News भी देता हूँ, तो Tech News भी जरूर से देखा करो। और मैं मिलता हूँ आप सभी से अगले और एक नई वीडियो में। हमेशा अपना ख्याल रखो, खुश रहो। चलो बाय।